अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Tere Ishq ke Naam. आखिरकार आरफा की शादी शुरू हो गई, जो कि रुतबा को कुछ हकीकतें तो बता चुकी थी, लेकिन आज अपनी मेहंदी की रात सबसे बड़ी हकीकत उसे बता देती है कि अल्तमश आज भी रुतबा को चाहता है, उसी से मोहब्बत करता है। इसीलिए अस्का शुरू से ही जो उसके पीछे पड़ी थी, आज भी वही उसके पीछे पड़ी है। अल्तमश उसे ज़रा नहीं चाहता। अस्का ये सारी बातें सुन रही थी जिसे आरफा पर बहुत गुस्सा आया, लेकिन रुतबा को बहुत खुशी महसूस हो रही है कि अस्का की हालत बहुत ही दर्दनाक है, इसलिए तो वो खुशी खुशी अब बाहर निकली डांडिया खेलने। लेकिन अल्तमश जो रुतबा को देखा तो देखता ही रहा कि अब उसके साथ डांडिया खेलने भी आ गया। रुतबा अस्का को जलाने के लिए अल्तमश के साथ डांडिया भी खेलने लगी, तो अल्तमश बाद में रुतबा को बेसाख्ता देखता ही रहा और कहने लगा, हमारा बार बार मिलना इस बात की हकीकत है कि हम एक ही हैं। और अब रुतबा भी उसे कहने लगी, ये फरेब भी तो हो सकता है। लेकिन अल्तमश उसे देखता ही रहा और बातें करता ही रहा, जिस पर रुतबा से भी बर्दाश्त ना हुआ और वो वहाँ से भागती हुई चली जाती है। अस्का यहाँ पर सब कुछ देख रही थी, अपनी माँ से कहने लगी, आज मेरे पास मौका है, मैं सबके सामने रुतबा को जलील करना चाहती हूँ कि वो अपने शोहर के होते हुए मेरे शोहर पर डोरे डालती है। लेकिन रौनक ने उसे ये कहते हुए रोक दिया कि अगर मेर अली भाई को पता चल गया तो वो मज़ीद हमें कुछ नहीं देंगे, इसलिए आज खामोशी बेहतर है। आज तो अस्का चुप कर गई, लेकिन रुतबा की गेम तो अभी शुरू हुई है। वो अस्का को अब जलाने के लिए अल्तमश के पास जाएगी और फिर इतना करीब भी जाएगी कि अस्का और अल्तमश का रिश्ता टूट जाएगा। तब अस्का को एहसास होगा कि जब रुतबा का रिश्ता टूटा था, उसे तलाक मिली थी, तो क्या गुजरी थी उस पर। आज अस्का पर वही सब बीतेगा, वही सब गुजरेगी, तभी रुतबा का बदला पूरा होगा, क्योंकि वो अल्तमश को अपनाने के लिए उसके करीब नहीं जा रही, वो तो बल्कि उसको और ज़्यादा मज़ीद गिराना चाहती है, क्योंकि अस्का जब उसकी ज़िंदगी से चली जाएगी तो ज़ाहिर सी बात है मेर अली साहब की सारी ज़मीनें भी उसके हाथ से निकल जाएंगी, क्योंकि वो अस्का की वजह से ही उसके साथ थी। इस तरह ये लालची अल्तमश और वो मोहब्बत करने वाली अस्का दोनों ही मुंह के बल बहुत ही बुरी तरह से गिरेंगे कि दोनों के पास कुछ भी नहीं रह जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ रुतबा ने अपना रिश्ता खुर्शीद के साथ दाव पर लगा रखा है। खुर्शीद को कुछ भी नहीं बताया अपने प्लान के बारे में, तो खुर्शीद उससे बदजन होने लगा। माँ से मिलने गया तो माँ ने भी उसके लहजे में तनाव महसूस किया और कहने लगी, रुतबा को छोड़ने के बारे में कभी मत सोचना।
मेहर अली भाई ने हमारा तब साथ दिया था जब हमारे साथ कोई नहीं था, और तुम जो इस मकाम पर पहुँचे हो सिर्फ उनकी वजह से। तो क्या एक ख्वाहिश उनका उसका पास नहीं रख सकते? क्या रुतबा के साथ निभा कर नहीं रख सकते? बेटा तुम्हें उसके साथ निभा कर ही रखनी होगी। अल्तमश जो बहुत ही टूट चुका है, माँ से मिलने के बाद घर वापस आया, जो कि जाने की तैयारियां हो रही हैं, तो यहाँ पर तज़मीन पूछने लगी, रुतबा से मिलकर नहीं जाएंगे क्या? तो बहुत ही बेचैन हो गया हो रशीद और कहने लगा, उसे मेरी ज़रूरत नहीं, उसे मुझसे मिलना नहीं अच्छा लगता। लेकिन फ्रेंड्स आपको क्या लगता है, रुतबा को रशीद को एतमाद में लेकर सब कुछ बता देना चाहिए या नहीं कि वो कि वो अल्तमश और अस्का को उनके अंजाम तक पहुंचाने के लिए गेम खेल रही है? आप इस बारे में क्या कहते हैं ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।